तो गाईज आज हम बात करने वाले हैं इस डेल लैप्टॉप के बारे में बात करने वाले हैं जिसकी कंडिशन आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरीके से तूट चुका है और ये बिल्कुल खराब हो चुका है ये इसकी स्क्रीन है स्क्रीन भी तूटी हुई है पूरी लैप सकते हैं आप इसके अंदर light जल रही है इसके अंदर लेकिन basically हमें इसके अंदर लेना क्या है हमें लेना है इसका data क्योंकि इसके अंदर सारी चीजे हो चुकी है खराब तो हमें basically इसका लेना है data तो इसके अंदर हम data कैसे लें ये सारी चीजे मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ तो guys इस वीडियो को आप end तक जरूर देखे और साथ में अगर ये वीडियो मेरा आपको अच्छा लगता है तो please like, share and subscribe जरूर करें guys ये इसके अंदर से देखिए ये hard drive इसके निकली हुई है ये 1TB की hard drive है और ये hard drive इसके अंदर से निकली हुई है जिसके अंदर से हमें data निकालना है तो mainly data निकालने के लिए ये सबसे पहले इसके अंदर हम इसको use करेंगे casing के अंदर और ये check करेंगे कि casing के अंदर ये detect करती है कि नहीं करती है अगर casing के अंदर ये detect करती है तो हमारा डेटा जो है वो बहुत असानी से बहुत इजली तरीके से हमारा निकल सकता है डेटा अगर उसके बावजूद अगर ये केसिंग के अंदर भी नहीं निकलती है तो फिर आगे का प्रोसेस मैं बताऊँगा कि आपको क्या करना है तो गDes यह अचुकी है हमारी केशिंग देख सकते हैं आप जो की नॉर्मल टेकनो टैकर कंपनी की है और ये हम इसको खोलते हैं और खोल के आपको दिखाते हैं कि ये एक्चुल में होता कैसे है यह है सबसे बेस्ट तरीका है अगर आपको आपका डेटा निकालना है हाड ड्र है यह style kabel है यह है two point zero के अंदर इसके अंदर और भी काफी औरयटी दा थी थाती इसके अदर आप three point zero में भी यूज़ कर सकत το اس को हम इसके अंदर two point zero के अंदर लगा के और इसको आपको दिखाते हैं कि आपनारी हाड्ड रैव जो है इसको आपने यहां से ढकन को बहुत एजली प्रेस कर दनी है और यह हमारी हो गई है बंध बंद होने के बाद यह केबल है USB Cable है इसका ये Connector है इसका इस Connector के अंदर आपने अराम से ये लगाना ये हमारी लग चुकी है तो चलिए अब हम इसको स्टार्ट करते हैं एक Laptop के अंदर और Laptop को On करते हैं और Laptop को On करके चेक करते हैं कि ये हमारी Hard Drive चल रही है कि नहीं चल रही है डिटेक्ट कर रही है कि नहीं कर रही है क्या इसमें Data Recover हो सकता है कि नहीं हो सकता है फिर मैं आगे आपको बताता हूं तो गाइस ये खुल चुका है हमारा Laptop दूसरा Laptop हमने लिया इसके अंदर USB के अंदर यह लगा दिया हमने और लगाने के बाद moment तो आ गई है इसके अंदर और साथ में इसके अंदर यह बत्ती भी चालू हो गई है इसके अंदर और यह आपको दिखाते हैं आगये की तरफ यह लिखावा आ गया है हमारा local disk किसके अंदर लिखावा आ गया यहां से इस डिस्क मेनेजमेंट में हमारा यह शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है यह आ चुका है हमारा डिक्स मेनेजमेंट और साथ में यह देखें यह आ रहा है हमारा एक हजार जीबी की जो हमारी एस डीडी थी जो की हमारी यह आ रही है इसके अंदर में तो यह हमारा जो हार्ड र अपना सेफ कर सकता हूँ तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो यह सोचते हैं कि अगर लैप्टॉप अगर इस कंडिशन में है यह अगर लैप्टॉप की यह कंडिशन है और यह इस तरीके से खतम हो गई है तो बहुत सारे लोग यह सोचते हैं कि laptop के सारे parts भी खराब हो चुके होंगे या चीजे खतम हो चुके होंगी तो ऐसा नहीं है, में भी उसके अंदर RAM ठीक हो सकती है, या बैटरी ठीक हो सकती है, या dead condition में अगर laptop है, तो भी उसके अंदर कई सारी चीजे okay होती है, जो की हमें अपना छोड़ देते हैं, तो या आप इस थरीके से इसके अंदर आप जो है hard drive निकाल सकते हैं, डेटा इसके अंदर से एक last बात बता दू, मैं आपको इस casing के बारे में इसके price के बारे में कि ये casing की जो price होती है वो normally 200, 200, 300 पे से starting हो जाती है और आप इसे बहुत easily जा के ले सकते हैं कहां से ले सकते हैं, ये भी मैं डाल देता हूं इसके अपने channel के description में मैं डाल देता हूं आप वहां से जा के देख सकते हैं, ये casing आपको इस तरीके से मिल लागी और आप खुदी घर पे बैटे-बैटे आप ये चीजे लगा सकते हो तो guys, मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो please like, share and subscribe जरूर करें